हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे एंड फिट होंगे। मैं भूपेंद्र सिंह बिष्ट एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel the scholars house में। सो स्टूडेंट्स, आज आप सभी लोग कुछ ना कुछ नया देख रहे होंगे हमारी स्क्रीन पर। तो यस, बिल्कुल आप सही देख रहे हैं, ये हमारी ही क्लास है, स्कॉलर्स हाउस की ही क्लास है। आज हम यहाँ पर class 10 physics का chapter light reflection and refraction का एक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है image formation by concave mirror. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है students, concave mirror, convex mirror, concave lens, convex lens, इनके फॉर्मुलेस, राइट, यहीं से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे आज हम डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के सामने। सो स्टूडेंट्स, मैथ्स की क्लास तो कंटिन्यू जैसे चल रही थी चलते रहेगी, इसमें कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं होगा। सो, आप सभी एक काम करिए, सबसे पहले तो इस इंफॉर्मेशन को शेयर कर दीजिए अपने अपने दोस्तों को, क्योंकि बहुतों को नहीं पता होगा कि यहाँ पर हम physics भी स्टार्ट कर रहे हैं। तो जितने भी आपके फ्रेंड्स लोग हैं सबको एक क्लास शेयर कर दीजिए, और जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, ताकि आप तक टाइम टू टाइम इस चैनल से जो है अपडेट पहुँचते रहे। एंड जिन्होंने अभी तक whatsapp group को भी ज्वाइन नहीं किया है या फिर Telegram group को ज्वाइन नहीं कर रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, फटाफट से ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। सो आइए स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट या concave mirror. सो हम जानते हैं concave mirror स्टूडेंट्स क्या होता है, एक ऐसा spherical mirror होता है, देखिए, जिसका क्या होता है, इनवर्ट क्या होता है, इसका क्या होता है स्टूडेंट्स, इनवर्ट क्या होता है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है। मतलब यहाँ की तरफ लाइट अगर कहीं से आएगी तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होगी, यहाँ से, ठीक है, अंदर की तरफ से, बाहर की तरफ से नहीं, यहाँ से रिफ्लेक्ट होंगी। नाउ स्टूडेंट देखिए, इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स बना रखे हैं आप लोगों के लिए, उससे पहले बता देता हूं। ये पॉइंट पी क्या है, देखिए इसका क्या है, ये मिरर का एक पार्ट है, spherical mirror का एक पार्ट है, और इसका मिड पॉइंट को हम क्या बोल रहे हैं, पोल बोल रहे हैं। सो यहां से मैंने देखिए क्या कर रखा है, एक लाइन भी ड्रॉ कर रखी है पोल से। ध्यान सुनना, इस पोल से मैंने एक लाइन ड्रॉ कर रखी है, उस लाइन का नाम है प्रिंसिपल एक्सिस। इसे हम कहते हैं स्टूडेंट्स प्रिंसिपल एक्सिस। केयरफुली सुनना, इसे क्या कहते हैं हम, प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। ओके, नाउ स्टूडेंट देखिए, इसमें देखिए मैंने एक पॉइंट और बना रखा। पहले मैं सी को बताऊंगा कि सी क्या है। सी को हम बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। ये सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है स्टूडेंट, देखिए अगर आपके पास spherical mirror था, राइट, ये पूरा एक स्फीयर था पहले, और इस स्फीयर का जो सेंटर था उसे हम कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। बात करते हैं इस एफ के बारे में, इसे हम कहते हैं फोकस, और ये फोकल पॉइंट आप कह सकते हैं।
चलिए स्टूडेंट्स देखिए ये क्या है, मैं आपको बताता हूं। कुछ रूल्स हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे। रे के कुछ रूल्स है, मतलब लाइट अगर ऐसे आ रही है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, तो रिफ्लेक्शन के बाद वो लाइट रे कहीं ना कहीं तो जाएगी ना। चलिए, तो इसका एक रूल है, इसको ध्यान में रखना स्टूडेंट्स कि अगर कोई लाइट इंसिडेंट रे कह सकते हैं, कोई लाइट ऐसे आ रही है तो वो रिफ्लेक्ट होने के बाद, ध्यान सुना, ये लाइट कैसी होगी, हमेशा ये लॉ आप फॉलो करेंगे कि अगर कोई लाइट ऐसे आ रही है जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, तो वो कहीं ना कहीं प्रिंसिपल एक्सिस में एक पॉइंट होगा, उसको पास करेगी। देखिए यहां पास किया ना इसने ऐसे करके, लेकिन इस पॉइंट का नाम क्या है ये पता नहीं चल रहा है, तो हमने इसका नाम बोल दिया एफ। इसे हम कहते हैं फोकस या फिर फोकल पॉइंट आप कह सकते हैं। तो स्टूडेंट इसीलिए ये क्या आपका एफ हो गया, आप समझ गए। कोई भी इंसिडेंट रे अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी तो रिफ्लेक्ट होने के बाद फोकस से पास होगी। इतना आपको सभी को ध्यान रखना है, राइट। चलिए तो आइए आज हम यहाँ पर क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए शॉर्ट शॉर्ट जल्दी जल्दी हम कराएंगे इसको। <clears throat> देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को लोकेट करेंगे। तो देखिए कुछ कंडीशंस हैं, उसकी तरफ हम ध्यान देंगे कि अगर मतलब पोजीशन कह सकते हैं कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट की पोजीशन कहीं ना कहीं ऑब्जेक्ट रखेंगे in front of mirror. Mirror के फ्रंट में हम ऑब्जेक्ट को कहीं ना कहीं लोकेट करेंगे, मतलब उसकी पोजीशन कहीं ना कहीं उसकी पोजीशन होगी। फिर हम देखेंगे कि उसकी इमेज कहाँ पे बनेगी। आपको एक चीज बताता हूँ स्टूडेंट्स, मिनिमम टू रेज की रिक्वायरमेंट होती है अगर आपको एक इमेज फॉर्म करनी है, राइट। तो मिनिमम दो रेज, कम से कम दो रेज आपको ऑब्जेक्ट से दिखानी पड़ेंगी, राइट। ऑब्जेक्ट से कम से कम दो रेज आपको निकालनी पड़ेंगी अगर आपको इमेज का फॉर्मेशन करना है। साथ ही साथ स्टूडेंट हम ये भी बताएंगे आपको कि इमेज जो बने, जो बनेगी उसका नेचर कैसा होगा। नेचर का मीनिंग ये है स्टूडेंट्स कि इमेज रियल होगी या इन्वर्टेड होगी, ठीक है। इन्वर्टेड मतलब बिल्कुल उल्टी, अगर आप सीधा खड़े हैं ऐसे तो इमेज आपकी उल्टी बन रही है इस तरीके से, ठीक है। आइए स्टूडेंट, तो देखिए सबसे पहला हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट को हम कहाँ प्लेस कर रहे हैं, इन्फिनिटी पर कर रहे हैं। ये मैंने कहीं ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पर रख दिया, मतलब मिरर से बहुत दूर रख रखा, कहीं ना कहीं बहुत दूर रखा है, ऐसे मान के चले, ऑलराइट। मिरर से मैंने कहीं ना कहीं बहुत दूर इस, इसको रख रखा है। क्या होगा स्टूडेंट, ध्यान से देखना। अब देखिए लाइट रे यहां से अगर आती है ऐसे करके, कैसे, ये प्रिंसिपल एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल अगर एक लाइट आती है, इंसिडेंट रे, एक रे ऐसे आती है जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। ध्यान सुना सुनो, ये जो आपको इसमें एरो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें एरो है।
बिना एरो का ही क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। तो भाई प्लीज एरो जरूर बना लेना कि लाइट आ रही है तो किस डायरेक्शन में जा रही है। अब देखिए सर मैंने क्या कहा, यह है रिफ्लेक्टिंग सरफेस। तो ये एक लॉ है, ये एक रूल है कि अगर आप की जो रे है स्टूडेंट्स वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो रिफ्लेक्ट होने के बाद इट विल पास फ्रॉम क्या, फोकस से पास होगी। स्टूडेंट देखिए इन द सेम वे ऐसा भी तो पॉसिबल हो सकता है कि एक लाइट ऐसे करके यहाँ से भी आप भेज सकते हैं, भेजा तो ये भी क्या है, ये लाइट भी क्या है स्टूडेंट, ध्यान सुनना, ये लाइट भी क्या है, ये लाइट भी आपकी क्या है, इंसिडेंट है, मतलब यहाँ से ऑब्जेक्ट से आ रही होगी जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। स्टूडेंट ये क्या आपका प्रिंसिपल एक्सिस है। अब ये देखिए रूल के हिसाब से ये भी कहाँ से पास होगी स्टूडेंट्स, फोकस से पास हो जाएगी। तो स्टूडेंट ध्यान देखना, मैंने आपसे क्या बोला, रिफ्लेक्ट होने के बाद, ऑलराइट, रिफ्लेक्ट होने के बाद जहाँ भी उन दोनों लाइंस का मीटिंग पॉइंट होगा वहीं पर ही इमेज बनने वाली है। तो स्टूडेंट अभी आप देखिए यहाँ पर इस केस में क्या हो रहा है, मैं यहाँ से लाइट को लेकर यहाँ से गया और ऐसे आया, थोड़ा यहाँ समझ, समझ में आया सबको, ऐसे गया और ऐसे आया, फोकस से पास हुई, ऐसे यहाँ से गया और इधर को चले गया, ठीक है, फोकस से पास हो गई। तो यहाँ पर क्या हो रही है कि इमेज फॉर्म हो रही है, राइट? इतनी बड़ी इमेज और सॉरी इतना, इतना बड़ा ऑब्जेक्ट, ठीक है, इतना बड़ा ऑब्जेक्ट का साइज और इमेज तो दिख ही नहीं रही है बिल्कुल भी। तो इसका मतलब ये तो बहुत क्लियर हो गया यहाँ से, क्या सुन ध्यान से जो नेचर, अगर मैं बात करूँ पोजीशन ऑफ इमेज कहाँ बनेगी भाई, एट फोकस पर। आप देख लीजिए कहाँ बनी, फोकस पर बन गई। अब आप देख रहे हैं स्टूडेंट जो इमेज है वो आपकी, ध्यान सुनना, ये जो इमेज है आपकी आपको बिल्कुल दिख ही नहीं रही है, तो आप कह सकते हैं बहुत ज्यादा छोटी है, पॉइंट साइज है, ऑलराइट। नाउ स्टूडेंट्स एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता हूं नेचर के बारे में, इसके बारे में ध्यान सुनना स्टूडेंट। नेचर जब, ध्यान सुनना, मैं बात कर रहा हूं यहां पर नेचर की, जब लाइट रे रिफ्लेक्ट होने के बाद एक्चुअली में आपको मीट करते हुए दिखती हैं, जब लाइट रे रिफ्लेक्ट होने के बाद एक्चुअली में, मतलब एक्चुअल आपको दिख रही है, हाँ ऐसा होगा, एक्चुअल में आपको दिख रही है कि यस ये मीट कर रही है, ठीक है, तो वहाँ पर जो इमेज बनती है वो हमेशा कैसी होती है, रियल होती है। और मैं आपको बता दूँ रियल जो इमेजेस है स्टूडेंट्स उसे ही हम क्या कर सकते हैं, स्क्रीन में प्रोजेक्ट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपसे पूछ सकता है, राइट। तो real image को ही हम स्क्रीन में दिखा सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक शॉर्ट वीडियो डाली हुई है कैंडल फ्लेम वाली, उसको आप देख सकते हैं, उससे आप समझ जाएँगे, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पर हम कहेंगे इमेज हमेशा real inverted. What is the meaning of inverted? Real बनेगी के साथ साथ इन्वर्टेड भी होगी।
और एक्सट्रीमली डिमिनिश्ड कह सकते हैं आप लोग, बहुत छोटी, एक्सट्रीमली डिमिनिश्ड। तो ये हमारा पहला केस तो हो गया स्टूडेंट्स। भाई रियल इन्वर्टेड मतलब सुना ऐसा देखिए, अगर आपका, अ, ऑब्जेक्ट ऐसा था तो इमेज उसकी ऐसी बनी है कहीं, ये हो गया इन्वर्टेड मतलब उल्टी। ऑलराइट, समझ में आ गया, ये ऐसा तो ये ऐसा। ऑलराइट, तो इसका ध्यान देना सबसे पहली चीज कि अगर ऑब्जेक्ट की पोजीशन इन्फिनिटी पर है, ठीक है, उसकी इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे बनेगी, और रियल होगी, इन्वर्टेड होगी, एक्सट्रीम डिमिनिश्ड, क्योंकि एक्चुअल में मीट करते हुए आपको दिख रही हैं। तो स्टूडेंट्स आई होप कि आपको पहला केस तो क्लियर हो गया होगा, तो इसे आप नोट कर लीजिए, इसे मैं आप रफ करने जा रहा हूं। तो real, inverted and extremely diminished, clear है स्टूडेंट्स। चलिए अब एक काम करते हैं स्टूडेंट्स, ये सब कुछ मिटाते हैं, ये भी मिटाते हैं, ये भी मिटाते हैं, और ये ray diagram को भी रफ कर लेते हैं भाई, ठीक है, इस ray diagram को भी रफ कर लेते हैं, और इतना ही पार्ट इसका रफ करेंगे क्योंकि अभी इसी में हमें क्या बनाना है, दूसरा इमेज बनानी है, ठीक है। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, अब हम क्या करेंगे, सेकंड केस हमारा क्या रहेगा, ध्यान से देखना। What is our second case? Second case में हम क्या कर रहे हैं, अभी मैंने ऑब्जेक्ट को बहुत दूर रखा था, अब मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा पास ले आता हूं, ठीक है, मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर से थोड़ा सा क्लोज यहां पर रख देता हूं, मतलब मैं यहां रखना चाह रहा हूं इसको, ठीक है। चलिए अब मैंने इसको यहां पर रख दिया। आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं, ये हो गया आपका ए और यह हो गया आपका बी। ए बी क्या है एक तरीके से आपका, ठीक है, ए बी क्या है एक तरीके से आपका स्टूडेंट्स, हाँ ए बी क्या है आपका, ये ऑब्जेक्ट की पोजीशन है। नाउ सुन देखिए आप क्या करेंगे, फिर से एक लाइट रे यहां से लेकर जाएंगे ऐसे करके, और ये कहां से पास होगी, लॉ के हिसाब से यहां से पास हो जाएगी, तो ये पास करा दी, ठीक है, यहां से आई ऐसे पास हो गए। स्टूडेंट देखिए एक लॉ और है, ठीक है, एक रूल और है कि अगर कोई लाइट फोकस से पास होती है, बिल्कुल इसका उल्टा वाइस वर्सा, कि अगर मैंने प्रिंसिपल एक्सिस से लाइट को पास कराया तो वो फोकस से पास हो गई। अब मैं ऐसा कहूं कि एक लाइट रे फोकस से अगर पास होगी तो वो भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। तो मतलब स्टूडेंट ये आपको याद रखना है बस, ठीक है। अगर मैं एक ऐसी लाइट रे निकालता हूं, सो ध्यान देना ये जो आएगी जी, ठीक है, जो लाइट रे मतलब इंसिडेंट रे मैंने ऐसे पास कराई तो वो फोकस से पास हो, सॉरी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो गई, ये दूसरा लॉ हो गया। अब आप देख रहे हैं this is the actual meeting point of two light rays where image is formed. अब देखिए इमेज कैसी बन रही है आपके सामने, आपको दिख रही होगी, देख लीजिए। अब ये चीज देखिए स्वयं बहुत सिंपल है कि जब आपने क्या किया, ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड सी रखा, बियॉन्ड सी आपने प्लेस किया, ठीक है। आपने जब बियॉन्ड सी प्लेस किया, इसका मतलब ये भी कह सकते हैं हमने कुछ दूरी पर उसको रखा है, बहुत ज्यादा दूरी पर नहीं, at finite distance, finite distance पर आपने उसको रखा, ठीक है। तो आप देख रहे हैं जो आपकी इमेज है स्टूडेंट, पोजीशन क्या है इमेज की, बिटवीन सी एंड एफ, मतलब सी और एफ के बीच में आपको मिल गई। अब आपके सामने आपको दिख रहा है स्टूडेंट, मतलब ऐसा हुआ कुछ, देखिए बी डैश ए डैश से मैंने रिप्रेजेंट कर दिया, क्लियर हो गया। तो A B image, A B object की साइज था, अब थोड़ा छोटा आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा आपको क्या दिख रहा है स्टूडेंट, छोटा सा दिख रहा है। तो उसका यहाँ पर लिख सकते हैं, देखिए अभी भी एक्चुअल मीट कर रही है लाइट रेज रिफ्लेक्ट होने के बाद, तो रियल इन्वर्टेड, ठीक है, रियल के साथ फिर इन्वर्टेड भी लिखेंगे हम। अब आप क्या लिख सकते हैं, और डिमिनिश्ड लिख लीजिए सिर्फ, ठीक है, डिमिनिश्ड, डिमिनिश्ड इन साइज, मतलब स्टूडेंट देखिए यहाँ पर हम एक्सट्रीम, एक होता है एक्सट्रीमली डिमिनिश्ड होता है, एक होता है नॉर्मल डिमिनिश्ड, ऑलराइट। तो सिर्फ यहाँ पर क्या हो रही है, डिमिनिश हो रही है, छोटी हो रही है, बस हो गया। ये देखिए इतनी बड़ी थी, छोटी हो गई। टाइम ठीक है तेरह मिनट हो गए, अभी काफी टाइम है, जल्दी से आइए, अच्छे से करेंगे डिस्कस, एक एक चीज हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। नाउ ये क्लियर हो गया आपको बियॉन्ड सी, सी से मैंने थोड़ा पीछे रखा है, मतलब कुछ दूरी पर रखा है, इतना दूर नहीं रखा है, ऑलराइट। तो ऐसे अगर प्रिंसिपल एक्सिस की कोई लाइट रे गई तो पास हुई फोकस से, फोकस से कोई लाइट रे गई तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो गई। चलिए, सो दिस, इसको आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। I am going to rub this part. चलिए भाई, so what is our next case. Next case में हम क्या करते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट केस है, आपसे पूछा जाता है मोस्टली। ओ सॉरी, ठीक है, मैंने सब कुछ मिटा दिया हमें गलती से, ठीक है, ये बना दिया एफ। इतनी ही दूरी पर आपको क्या रखना है स्टूडेंट, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अभी मैं आपको आगे की क्लास में ये भी बताने वाला हूँ स्टूडेंट मिरर फॉर्मूला, और मिरर फॉर्मूला के लिए बहुत जरूरी है फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर। चलिए, सो नाउ देखिए हमने क्या किया, पहले मैं बहुत दूर था, फिर मैं थोड़ा सा पीछे आया। अब क्या हो सकता है, अब ऐसा हो सकता है कि अगर मैं ऑब्जेक्ट को यहां रख दूं, इसको केयरफुली बनाना, यहां पर देखिए थोड़ा बहुत स्केल से होता है, अगर अच्छे से बनाएंगे आप लोग तो मैं, अ, अप्रॉक्स बनाऊंगा, पर ध्यान रखना ऐसे ही बनेगी आपकी इमेज। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये आपका इमेज हो गया, ठीक है, ये ए और बी से मैंने इसको डिनोट कर दिया, ठीक। अब देखिए स्टूडेंट्स, सॉरी ये आपकी सॉरी, अ, ऑब्जेक्ट की पोजीशन हो गई। ऑब्जेक्ट कहां पर है इस केस में, यहां पर लिख देते हैं, in this case, in this case ऑब्जेक्ट एट एट सी पर। अब देखिए जब भी ऑब्जेक्ट सी पर होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर होगा, तो आप ले जाइए यहाँ से लाइट रे इस तरह से, ठीक है, ले जाइए भाई, ऐसे तो ले जाएँगे आप लोग लाइट रेस, दिख रहा है आपको क्लियर? ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स, अब मैं ऐसे ले गया तो उसमें क्या हुआ देखना, इस तरीके से आपकी क्या होगी, फोकस से पास होना ही होना है भाई, जो चीज हकीकत है, ठीक है। ये हुआ। नाउ स्टूडेंट्स अब देखिए ध्यान से देखना इस चीज को, अगर मैं यहाँ से ले गया, देखिए ये तो मैं प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कर दिया तो इधर आ गई, ऑलराइट, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल किया तो लाइट रे कहाँ पर आई, फोकस से पास हो गई। अगर फोकस से ले जा रहा हूँ तो थोड़ा सा आप ध्यान देना इस चीज के लिए, ठीक है। इसके आ, ये आपको मोटा मोटा लगेगा वैसे, चलिए मैं थोड़ा सा इसको करेक्ट करता हूँ, इसी में बहुत प्रॉब्लम होती है जब तक इसको आप स्केल से ना बनाएँ, ठीक है, जब तक आप इसे स्केल से ना बनाएँ तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो आई थिंक ये थोड़ा सी आपका थोड़ा सा इधर पे होना चाहिए था, ठीक है, थोड़ा इसको क्लोज करना है, इसको आप ध्यान से देखना, इसमें आपका प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। बनाने में ऐसे उसको प्रॉब्लम, स्केल से बनाएँगे तो बहुत क्लियर होगा आपका, इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको। बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बनाइए यहाँ पर तो पहले आप, ठीक है। तो मैं रखता हूँ कुछ डिस्टेंस मान लेता हूँ, इतनी इसको एफ मान लेते हैं, ये एफ है आपका, ठीक है। और फोकल लेंथ भी कहते हैं इसको, हम बाद में बताएँगे। और इतनी ही आप लोग क्या मान लीजिए, बिल्कुल इतना ही आप लोग उसको सी मान लीजिए, ठीक है। चले देखते हैं होता है नहीं होता करेक्ट। तो मैंने मान लिया ऑब्जेक्ट ए बी, तो यहाँ से एक लाइट रे ले गया मैं ऐसे करके, टेढ़ा तो दिख रहा ना, उसमें सीधा बनाना, हाँ ये सीधा होना चाहिए बिल्कुल, ठीक है। ये गई और फोकस से पास हो गया। चलिए इसमें अब क्या करेंगे आप, देखिए यहाँ से एक और लाइटर ले जाइए और इसको कुछ ऐसे पास करना, ठीक है सर। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, जब आप इसको स्केल से बनाएँगे तो बिल्कुल करेक्ट बनेगा। तो ये बस आइडिया ले लीजिए, कुछ ऐसा होगा स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये लाइट भी देखो, देखिए ये जो लाइन है ये भी अभी सीधी नहीं है, बहुत चीजें यहाँ पर टेढ़ी मेढ़ी हो रही हैं, आप इसको करेक्ट कर सकते हैं, बस का ध्यान देना कि क्या होगा। ये गई, देखिए होता क्या है स्टूडेंट, जब ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पर है, जब ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पर है तो उसकी इमेज भी कहाँ बनती है, सेंटर ऑफ कर्वेचर ही बनती है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनेगी। और साथ साथ स्टूडेंट ये भी ध्यान रखना कि जो साइज है ऑब्जेक्ट का वही इमेज का साइज भी रहता है, मतलब size of object is equal to size of image, मतलब same size as that of object. समझ गए स्टूडेंट्स? तो साइज ऑफ इमेज में मैं लिख सकता, अच्छा पहले यहाँ ध्यान से किए, ये चीज क्लियर हो गई आपको, यहाँ से गई पास हुई फोकस से, फोकस से गई सेंटर सॉरी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो गई। तो आइए यहाँ पर लिख सकते हैं, तो इमेज भी कहाँ बनेगी, सी पर बनेगी, अभी भी रियल होगी, इन्वर्टेड होगी, देखिए देख, देख सकते हैं आप लोग इन्वर्टेड भी है, रियल के साथ इन्वर्टेड भी है। और साइज की बात करें तो same size as that of object लिख सकते हैं, जितनी ऑब्जेक्ट की है। भाई यहाँ तक क्लियर है सबको? क्लियर है स्टूडेंट यहाँ तक? अच्छा ये हमारा केस थर्ड था, इसको हम लिखना भूल गए थे। So this is our case third. देखिए स्टूडेंट्स क्लियर हो गया भाई सबको? <clears throat> चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको रफ करते हैं, केस फोर्थ की तरफ चलते हैं अब, राइट। अब हम चलेंगे केस फोर्थ की तरफ। अब आइए इसको भी ध्यान से देखेंगे हम, केस फोर। चलिए भाई इसको रफ करते हैं, सारे ray diagram रफ कर दीजिए आप लोग। चलिए इसको पूरा ही रफ कर दीजिए, एक इमेज बनाते हैं बस, सॉरी एक लाइन बनाएँगे बस हम। अब देखिए स्टूडेंट्स ध्यान रखना है एक चीज का, और यहाँ बनाते हैं एफ, ठीक है, और यहाँ बनाते हैं सी, ठीक है। स्टूडेंट देखिए अब हम क्या कर रहे हैं, अभी तक हम देखिए पहले इन्फिनाइट पे थे, फिर बियॉन्ड सी आए, फिर सी पर आ गए, अब हम कहीं यहाँ रख देते हैं ऑब्जेक्ट को। तो ये मेरी ऑब्जेक्ट की पोजीशन हो गई ए बी। चलिए यहाँ से लाइट रे ले, ले जाइए आप लोग, और इस तरीके से ले गए हम, ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से ले जाएँगे, देखिए ले गए। चलिए अब आप क्या करिए, ऐसे करके देखिए, थोड़ा सा इसको बड़ा बना देना। देखिए स्टूडेंट प्रिंसिपल एक्सिस के पहले कोई लाइट रह गई तो फोकस से पास हो गई, चलिए तो क्लियर है आपको, ये क्लियर होगा। अब फोकस से अगर कोई लाइट रह गई, ठीक है, तो ये भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो गई, ठीक है स्टूडेंट्स, क्या होगी इस तरीके। अरे ये ना स्केल यहाँ से बनाते हैं, चलिए ठीक है। तो दे-, आप देख रहे हैं स्टूडेंट यहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए क्लियर आपको दिख रहा है साफ साफ कि ये आपकी क्या हो गई ए बी डैश और ए डैश। देखिए उल्टी इमेज बन रही है, यहाँ से पता लग रहा है आपको। क्लियर है स्टूडेंट्स? ऐसा साफ दिख रहा है आपको कि अगर आपने फोकस के फोकस से पास कराई तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो गई, और इस तरीके से प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कोई लाइट रही थी तो फोकस से पास हो गई। अब आप देख रहे हैं जो आपकी इमेज है स्टूडेंट्स वो कहाँ बन रही है, बियॉन्ड सी बन रही है। तो भाई इस केस को हम यहाँ पर केस लिख देते हैं इसका। हमने क्या किया, बिटवीन सी और एफ रखा है, बिटवीन सी एंड एफ, ठीक है। कि केस फोर है हमारा, कौन सा केस है, वन टू थ्री फोर्थ, अच्छा फोर्थ केस है। चलिए तो between C and F, C और एफ के बीच में हमने रखा है, तो आप देख सकते हैं बियॉन्ड सी आपकी क्या बनी है, इमेज बनी है। भाई सी से पीछे आपकी इमेज बन गई, अभी भी रियल होगी भाई, ठीक है, रियल के साथ साथ इन्वर्टेड होगी क्योंकि एक्चुअल मीट हो रही है। और अब आप कह सकते हैं एक मैग्नीफाइड इमेज बन रही है, ठीक है, क्या बन रही है, एक मैग्नीफाइड इमेज बन रही है। ध्यान रखिए, क्योंकि देखिए ये छोटी थी अब थोड़ी बड़ी हो गई तो मैग्नीफाई हो गई, ठीक है, मैग्नीफाई मतलब इनलार्ज इमेज, आप यहाँ लिख सकते हैं इनलार्ज इमेज, राइट। तो ये हमारा फोर केस हो चुके हैं, दो केस और बचे हैं, ध्यान से देख लेना भाई, ठीक है। चलिए आधे घंटे के अंदर ये खत्म हो जाएगा हमारा topic. I am going to rough again this part, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए चलिए आइए लाइन बनाइए प्रॉपर। यहाँ पर हमने फोकस रख दिया है, ठीक है। चलिए अब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखना आप लोग, ठीक हो गया। ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर है, सीख लेना भाई इसको। देखिए जब ऑब्जेक्ट अब कहाँ कहाँ ले गए भाई, हम बहुत पीछे थे, कहाँ कहाँ नहीं थे हम बताइए, यहाँ थे, फिर यहाँ पर आए, फिर इस पर आए, फिर इस पर आए, अब इस पर आ गए, अब आगे चले जाएँगे, लास्ट <laughs> वही रहेगा, ठीक है। हाँ मिरर के पूरा चिपक जाएँगे मिरर से तो आपकी इमेज ही कहाँ बनेगी फिर, ठीक है। तो वो तो आपको करना नहीं है। तो यहाँ से आप क्या करिए, ये ले गए लाइट रे, तो ये ऐसे करके स्टूडेंट्स पास हो गई फोकल लेंथ से। स्टूडेंट देखिए एक केस और है, जब कोई लाइट रे, ठीक है, किसी ऑब्जेक्ट से कोई लाइट रे, अगर ध्यान से देखना, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होगी तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही वापस आ जाएगी। ये भी एक रूल है लाइट का। तो देखिए स्टूडेंट्स कंसीडर करिए कि देखिए ऑब्जेक्ट से तो बहुत सारी लाइट जा सकती हैं और कैसे भी जा सकती हैं, आपको पता है, ठीक है। मान लेते हैं कोई लाइट रे ऐसे आ रही होगी ऐसे करके, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, इसको थोड़ा सा मैं क्लियर करता हूँ इसको।
चलिए ये गई लाइट। ठीक है स्टूडेंट्स, मान लेते हैं ऐसे कोई लाइट रे यहाँ से गई ऐसे करके ये, और ये लाइट रे कुछ ऐसी होगी जो reflect back on its same path, ठीक है ना, अपने सेम पाथ पर रिफ्लेक्ट हो जाए, क्योंकि ये लाइट रे कहाँ से आई होगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर से आई होगी, ऐसे मान के चलना आप लोग, ठीक है। मतलब ऐसे जा रहे हैं तो ऐसे ही वापस आ रहे हैं, इसका मतलब ये कैसी होगी, आपकी सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होगी। अब ये नहीं बन रहा, लो बना दिया मैंने, ठीक है, इसको ध्यान में रखना आप लोग, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से स्टूडेंट्स पास हो गई है। इसका मतलब स्टूडेंट एक ray diagram में ये भी होता है, एक रूल होता है कि अगर कोई लाइट रे, कोई लाइट रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है, ऑलराइट, तो वो क्या करेगी, रिफ्लेक्ट होने के बाद इधर उधर नहीं जाएगी, उसी पाथ पे, पाथ वही फॉलो करेगी, लेकिन उसकी डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगी, ठीक है ना, अपनी अपोजिट डायरेक्शन में वो आ जाएगी। ये देखिए ऐसे गई तो सेम डायरेक्शन में आई, रिफ्लेक्ट होके उसी डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट होने के बाद, ठीक है, मतलब सॉरी दूसरी डायरेक्शन में आ गई, रिफ्लेक्ट होने के बाद तो ये वाली डायरेक्शन हो गई ना इसकी, ऐसे गई और ऐसे ही आ गई। तो आप देख रहे हैं ये इमेज कुछ बनेगी लेकिन बहुत दूर इन्फिनिटी पर बनने वाली है। क्लियर स्टूडेंट्स, कहाँ बनने वाली है, इन्फिनिटी पर। तो ये केस है इकलौता, इसको आप याद करना चाहें याद कर लीजिए, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखिए यहाँ पर लिख सकते हैं, अच्छा इसको मिटा देते हैं अब हम। अब हमने क्या करा है, एट, एट फोकस, अगर हमने फोकस पर रखा है तो इमेज आपकी कहाँ बन रही है, इन्फिनिटी पर, कह सकते हैं एट इन्फिनिटी पर आपकी इमेज बनेगी। तो देखिए सर यहाँ पर फिर से आप लिख सकते हैं रियल इन्वर्टेड होगी, कहीं ना कहीं मीट करेंगी, इन्वर्टेड होगी, राइट, रियल इन्वर्टेड, और साथ साथ अब आप क्या लिखेंगे, एक्सट्रीमली मैग्नीफाइड या highly enlarge, extremely magnified image बनने वाली भाई, ठीक है स्टूडेंट्स। इतना क्लियर है सबको, इतना क्लियर है भाई? फोकस समझ गए, फोकस पर आपका ऑब्जेक्ट था, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हुई, फोकस से पास हो गई, और अगर ऐसे जा रही है, मतलब कोई लाइट रे ऐसे आ रही होगी, ये ऑब्जेक्ट से भी ऐसे निकली, तो reflected back along its same path, ठीक है, रिफ्लेक्ट बैक उसी, आ, वहीं से क्या हो गई, रिफ्लेक्ट हो गई, जहाँ से गई वहीं को रिफ्लेक्ट हो गई। तो ये आपका बन गया है, ठीक है, case at focus, position of image at infinity, nature and size of image real, inverted, extremely magnified. So एक ऐसा केस concave mirror के अंदर इकलौता एक ऐसा केस है जहाँ पर अब आपको इमेज कैसी होगी, ध्यान से ना सुन। अब क्या बनेगी आपकी इमेज, इसको क्लियरली सुनना।
वो रियल नहीं बनेगी। अब मैं आपको बताता हूँ what is virtual meet, what do you understand by the virtual meet. भाई वर्चुअल मीट का मतलब क्या होता है, इसके लिए मैं एक काम करूंगा, थोड़ा सा पूरा ही डायग्राम, डायग्राम मुझे यहाँ पर रफ करना पड़ेगा। तो ये मैंने बना दिया, ठीक है, concave mirror का एक पार्ट। चलिए चलिए अब देखिए स्टूडेंट्स क्या होगा, आप यहाँ से क्या निकालिए फिर से, ये है, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये पोल, ये focus, and this one is centre of curvature. अब, अब हमारा केस क्या है स्टूडेंट, देखिए फ-, फाइव केस हो चुके थे, ये हमारा फिफ्थ केस था जो यहाँ पर डायग्राम था। चलिए अब हमारा सिक्स नंबर का केस आ रहा है, तो इसे रफ कर दीजिए, इसे भी रफ कर दीजिए और इसको भी स्टूडेंट्स रफ कर दीजिए। चलिए ध्यान सुनना स्टूडेंट्स, क्या होगा इस समय, थोड़ा सा इसको अच्छा बनाइए। अब देखिए जो आपकी जो इमेज है स्टूडेंट्स, सॉरी जो आपका ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर है इस समय, ठीक है। ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, पोल और फोकस के बीच में, बिटवीन, ठीक है, बिटवीन एफ एंड पी आप लिख सकते हैं। नाउ स्टूडेंट ध्यान से देखना, ऐसा अगर लाइट ले गया, ये इसको ध्यान से देखना, ये है आपका, ठीक है, यहां से गई लाइट ऐसे करके ये, ये एरो बना दिया मैंने। अब क्या होगा, फोकस से पास कराएंगे, ये लो करा दिया फोकस से। सो ये क्लियरली आपको दिख रहा है, अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से एक लाइट रे जा रही है, ठीक है, और ऑब्जेक्ट से भी पास हो रही है, ऐसे मान के चलिए, ए, थोड़ा सा इसको ऐसे करके, तो ऐसे अगर देखिए स्टूडेंट ध्यान सुनना, ये देखिए ऐसे मान के चलिए, ठीक है। तो यहां से मैंने एक लाइट रे पास कराई और ये ऐसी लाइट रे होगी जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही होगी, मतलब आई होगी, ऐसा मान के चलिए आई होगी। तो स्टूडेंट्स अगर मैंने यहां से एक लाइट रे ले गया मैं ऐसे करके, तो वो क्या होगा, अपना वही पाथ को फॉलो करेगी और रिफ्लेक्ट होकर पीछे की तरफ चले जाएगी। जी समझ गए इस चीज को। ऐसे देखिए यहाँ पर बना सकते हैं एरोस, दस, अ, सब साफ दिख रहा है सबको। यस। तो स्टूडेंट देखिए, आप देखिए यहाँ तो ये ऐसे फैल जैसे रही है, आपको लग ही नहीं रहा कि कहीं मीट करेगी, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको अगर थोड़ा सा हम एक्सटेंड करते हैं डॉटेड लाइन से आगे की तरफ पीछे की तरफ, इसे कहते हैं बिहाइंड द मिरर।
इस तरह से मान के चलिए। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, इसे हम कहते हैं वर्चुअल मीट। एक्चुअल मीट नहीं कर रही है, एक्चुअल मीट तो ये होता है कि रिफ्लेक्ट करने के बाद तो पीछे को आई है लाइट रेस, ठीक है, रिफ्लेक्ट करने के बाद पीछे को आई, अब पीछे को आने के बाद स्टूडेंट्स ये तो कहीं मीट ही नहीं करी है, राइट, ये तो कोई मीट नहीं कर रही, इसका मतलब यहाँ पर जो इमेज बनेगी वो रियल तो बनेगी नहीं। अगर हम देख रहे हैं तो अगर हम इसको पीछे की तरफ ले जाएँ तो डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो उसे हम कहते हैं वर्चुअल। वर्चुअल मतलब ये virtual image यहाँ पर बन रही है। ये virtual image वही इमेज होती है स्टूडेंट जो हम प्लेन मिरर में देखते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, इसे हम कहते हैं बिहाइंड द मिरर। तो अगर ये ऑब्जेक्ट की पोजीशन थी ए बी, तो अब क्या हो गई ए डैश बी डैश। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर हम कह सकते हैं कि बिटवीन एफ और पी है तो इमेज कहाँ बनेगी, बिहाइंड द मिरर, मिरर के पीछे बन रही है, बिहाइंड द मिरर। और हम कह सकते हैं वर्चुअल होगी। अब नया नाम आता है वर्चुअल के साथ इरेक्ट। इरेक्ट का मतलब बिल्कुल सीधी इमेज, जैसे ये थी वैसे ही वो भी, समझ गए स्टूडेंट्स। आप अपनी इमेज प्लेन मिरर में कैसी देखते हैं, बिल्कुल सीधी देखते हैं ना, तो समझ गए होंगे आप लोग, ठीक है। तो देखिए इसमें वर्चुअल, इरेक्ट और कह सकते हैं मैग्नीफाइड, हाईली तो नहीं कहेंगे, मैग्नीफाइड इमेज। जी देखिए सर, ठीक है स्टूडेंट, तो ये देखिए हमारा क्लियर हो गया है यहाँ से आपको ये सारे के सारे ray diagram. जब पोल ऑफ फोकस के बीच में अगर ऑब्जेक्ट है तो जो इमेज आपकी बनेगी बिहाइंड द मिरर बनेगी, ऑलराइट, और बिल्कुल मैग्नीफाइड इमेज बनेगी, ऑलराइट। आप देख सकते हैं वर्चुअल मीट कर रही हैं, एक्चुअल मीट नहीं कर रही हैं। सो आई होप स्टूडेंट्स ये सब आपको क्लियर होगा। चलिए सो स्टूडेंट्स क्लियर है आप सभी को? एक बार मुझे सभी बताएँ कि आपको ये क्लास कैसी लगी, इसमें आपको इमेज फॉर्मेशन समझ में आया या नहीं, जरूर मुझे बताएँ, तभी मैं इस क्लास को आगे को भी और कंटिन्यू करूंगा और इसमें क्लासेस लेकर आऊंगा आप लोगों के लिए। तो इसमें कुछ डाउट हुआ हो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट्स इस क्लास को अब हम यहीं पर ही फिनिश करते हैं। अब हम आप लोगों से मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, मे भी physics की भी हो सकती है, मैथ्स की भी हो सकती है। सो, अब हम जो नेक्स्ट क्लास है उसमें जब physics की हम नेक्स्ट क्लास करेंगे तो उसमें convex mirror के केस कराएंगे आपको। convex mirror में ray diagram sorry image formation आपको सिखाएंगे, दो ही केस होते हैं उसमें, उसे जल्दी से हम खत्म कर देंगे। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं आप लोगों से हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी स्टूडेंट अपना ख्याल रखिए। Take care and good bye.